नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप CTET sanskrit pedagogy के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला देखने जा रहे हैं। CTET sanskrit pedagogy सीरीज की ये प्रमुख 21वीं वीडियो है। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया था, प्राथमिक स्तर पठन सामर्थ्यस्य मूल्यांकनाय अध स्तनेषु किम उपयुक्तम, यानी कि प्राथमिक स्तर पर बच्चों के पठन क्षमता यानी पढ़ने के सामर्थ्य का मूल्यांकन करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा विधि उपयुक्त है। तो प्राथमिक स्तर पर यह कहा जाता है कि बच्चे अगर कोई चैप्टर, कोई पाठ, कोई लेख पढ़ करके अगर उसका अर्थ ग्रहण कर ले रहे हैं तो वो उनकी पढ़ने की एबिलिटी मानी जाएगी, क्षमता मानी जाएगी। प्राथमिक स्तर पर बस इतना ही उम्मीद रखा जा सकता है कि बच्चे पढ़ करके उसका अर्थ ग्रहण कर लें। ठीक है, दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर तीन में इसकी बात की गई है, पाठ अवबोधनम। अवबोध का मतलब कि पढ़ करके अर्थ ग्रहण करना, अवबोध करना, बोध होना। ठीक है, तो पाठ अवबोधनम यानी पढ़ करके उसका अर्थ ग्रहण करना, विकल्प नंबर तीन यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। बाकी के विकल्पों पर एक बार चर्चा कर लेते हैं। पहला दिया गया है वर्णमाला अभिज्ञानम, यानी कि वर्णमाला के ज्ञान की बात की जा रही है। जब बच्चा पाठ को पढ़ करके अर्थ ग्रहण कर ले रहा है और जो भी लेख लिखा होगा वो वर्णों से मिल मिल करके ही तो लिखा होगा। जैसे उस लेख में कुछ भी शब्द आएंगे, कमल आ गया, नीरज आ गया, ये सब क्या है, ये अलग अलग वर्ण मिलकर ही तो शब्द बने हैं और शब्द मिलकर के वाक्य बने होंगे और वाक्य मिलकर के पूरा पैराग्राफ बना होगा और कई पैराग्राफ मिलकर के पूरा पाठ बना होगा। यानी अगर बच्चा पाठ को पढ़ करके उसका अर्थ ग्रहण कर ले रहा है तो कहीं ना कहीं वर्णमाला भी समझ ही लेगा। तो ये पहले से इंक्लूडेड है इसमें। इसके साथ ही साथ विराम, दूसरा विकल्प देखिए, विराम आदि चिन्हानाम ज्ञानम, यानी कि जो विराम चिन्ह होते हैं उनकी बात की जा रही है। जब बच्चा पाठ पढ़ करके अर्थ समझ रहा है यानी उसके विराम चिन्हों को भी समझ रहा होगा। विराम चिन्ह क्या होता है, खड़ी पाई, क्वेश्चन मार्क, एपोस्ट्रोफी एस, ये सभी चीजें जो होती हैं वो विराम चिन्ह के तौर पर देखी जाती हैं। इसके अलावा एक्सक्लेमेटरी मार्क, इतिश्री, ये सभी चीजें जो होती हैं वो विराम चिन्ह मानी जाती हैं। तो ये कहीं ना कहीं ये पहले से इंक्लूडेड है, क्योंकि बच्चा जब अर्थ समझ रहा है तो वो सभी चीजें भी समझ रहा होगा। इसलिए यहां पर जो पहला और दूसरा विकल्प है वो संकुचित था, हमारा उत्तर नहीं होगा। और बात करें चौथे विकल्प की, पठन धारा प्रवाहिता, तो ये प्राथमिक स्तर पर उम्मीद नहीं की जाती कि बच्चा पढ़ने में फ्लुएंट हो। मतलब बिल्कुल हम ऐसा नहीं कहते हैं कि बच्चा बिल्कुल फ्लुएंटली पढ़ पाए किसी भी चीज़ को, हम उससे उम्मीद नहीं कर सकते। प्राथमिक स्तर पर सिर्फ इतना उम्मीद रखा जाता है, बच्चे का मूल्यांकन इसी आधार पर किया जाता है कि जो भी बच्चे को लेख दिया गया है पढ़ करके उसका अर्थ ग्रहण कर ले, जो कि विकल्प नंबर तीन में दिया गया। विकल्प नंबर तीन इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, या पद्धति भाषा संयोजने शारीरिक क्रियासु आधारिता, यानी कि वह पद्धति क्या कहलाती है जिसमें भाषा के साथ, देखिए भाषा के साथ जो शारीरिक क्रिया होती है यानी कि बॉडी मूवमेंट होता है उसको संयोजित किया गया है, यानी कोरिलेट किया गया है, कहीं ना कहीं उससे कोऑर्डिनेशन किया गया है। तो भाषा और शरीर की विभिन्न क्रियाओं, फिजिकल मूवमेंट का कोऑर्डिनेशन ये क्या कहलाता है हमसे पूछा जा रहा है। देखिए प्राइमरी स्तर पर जब आप बच्चों को देखेंगे तो उनको कविता पढ़ाया जाता है तो उनको जो कुछ भी बोला जा रहा है वो एक्टिविटी के माध्यम से बताया जाता है बताया जाता है। जैसे कि एक कविता मैं बता रहा हूँ कि एक मोटा हाथी झूम के चला, मकड़ी की जाल में जाके वो फंसा। तो जब बच्चे को ये कविता सुनाई जाएगी, पढ़ाई जाएगी टीचर के द्वारा, तो वहाँ पर क्या होगा कि जो जो शब्द वो बोल रहा है वो अपने बॉडी लैंग्वेज के माध्यम से, एक्टिविटी के माध्यम से भी वो कम्युनिकेट करने की कोशिश कर रहा होगा। जैसे कि एक मोटा हाथी, जब मोटा शब्द बोला जाएगा तो दोनों हाथों को फैलाते हुए मोटापे का इशारा टीचर के द्वारा किया जाता है। इसी प्रकार से जब हाथी शब्द का प्रयोग किया जाएगा तो अपने हाथ के केहुनी को नाक से सटाते हुए सूंड बनाने का इशारा किया जाएगा ताकि बच्चे उसको देख करके समझ पाए। यानी जो भाषा बोला जा रहा है उसको कहीं ना कहीं अपने बॉडी लैंग्वेज के माध्यम से भी कम्युनिकेट करने की कोशिश की जाती है ताकि बच्चा और अच्छे तरीके से सीख पाए। क्योंकि कई मनोवैज्ञानिकों ने ऐसा सिद्धांत दिया है कि बच्चे की जितनी ज़्यादा इंद्रियाँ एक्टिव होती हैं बच्चा उतना ही अर्थपूर्ण तरीके से सीखता है। जब हम लोग बोलते हैं, बोलने के दौरान बच्चे का श्रवण कौशल यानी कि सुन करके वो चीज़ों को समझ रहा है, और जब हम लोग उसको बॉडी लैंग्वेज के माध्यम से, एक्टिविटी के माध्यम से दिखा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं बच्चे का जो आंख है वो इंद्री भी एक्टिव हो रही है और उसे उसके माध्यम से भी बच्चा समझने की कोशिश कर रहा है। इसके साथ ही साथ आज हम लोग समावेशी कक्षा की बात करते हैं तो उसमें कोई बच्चा दृष्टिबाधित है, कोई श्रवण बाधित है, तो कोई एक माध्यम से हो सकता है कि बोलने के माध्यम से ना समझ पा रहा हो, तो कम से कम मेरी बॉडी लैंग्वेज की एक्टिविटी को देख करके वो समझ जाएगा कि हाँ टीचर किस मुद्दे पर बात कर रहे हैं या फिर क्या समझाने की कोशिश कर रहे हैं। इसी को बोला जाता है कि भाषा और शारीरिक क्रिया का एक साथ कोऑर्डिनेशन करना, यानी जो भी हम लोग बोल रहे हैं उसी तरीके से बॉडी लैंग्वेज भी, बॉडी में मूवमेंट होना चाहिए। इसे हम लोग टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स बोलते हैं और हिंदी में उसे ही संपूर्ण शारीरिक प्रतिक्रिया बोलते हैं। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर टू में बात की गई संपूर्ण शारीरिक प्रतिक्रिया, इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। यानी इसमें क्या होता है कि जो भी भाषा बोली जा रही है हूबहू बॉडी लैंग्वेज के माध्यम से, एक्टिविटी के माध्यम से बच्चे को कम्युनिकेट करने की कोशिश की जाती है बॉडी लैंग्वेज के माध्यम से। ठीक है, ऑप्शन नंबर टू यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था अधोलिखितेषु व्याकरण अनुवाद प्रविधि ही किम ना करोति, यानी कि कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा जो व्याकरण अनुवाद प्रविधि है जिसे अंग्रेजी में ग्रामर कम ट्रांसलेशन मेथड कहते हैं, कौन सा विकल्प ऐसा है जो कि वो नहीं करता है ग्रामर कम ट्रांसलेशन मेथड। तो ग्रामर कम ट्रांसलेशन मेथड क्या होता है पहले इसको थोड़ा सा जान लेते हैं। इसमें क्या होता है कि बच्चे की जो मदर टंग है, बच्चे की जो मदर टंग है उसमें जो टारगेट लैंग्वेज बच्चे को सिखाना है उसके कठिन शब्दों का ट्रांसलेट करके टीचर के द्वारा बताया जाता है। इसीलिए इसका नाम ही है व्याकरण अनुवाद विधि। यानी कि इस पर किस पर इस, इस विधि में किस पर ज़्यादा फोकस किया जाएगा, एक तो ग्रामर पर ज़्यादा फोकस किया जाता है और दूसरा कठिन शब्दों पर फोकस किया जाता है, और इसमें टारगेट लैंग्वेज को यूज ही नहीं किया जा रहा है। जैसे कि देखिए डायरेक्ट मेथड में क्या होता था, डायरेक्ट मेथड में जो टारगेट लैंग्वेज है, जैसे अंग्रेजी बच्चे को सिखाना है तो अंग्रेजी का ही इन्वायरमेंट दे दिया जाता था। जैसे कि सीबीएसई बोर्ड के बालक जल्दी अंग्रेजी बोलना कैसे सीख जाते हैं, क्योंकि उनको इंग्लिश का ही इन्वायरमेंट दे दिया जाता है, वो उसे डायरेक्ट मेथड कहते हैं। यानी कि जो लैंग्वेज बच्चे को सिखाना है उसका इन्वायरमेंट दे दीजिए, बच्चे को उसमें बाध्य कर दीजिए कि आपको इसी भाषा में ही केवल अपने आप को एक्सप्रेस करना है, तो वहां पर बच्चे की मजबूरी हो जाएगी और कहीं ना कहीं लोगों का अनुकरण करते करते वो हूबहू भाषा को बोलना सीख जाता है।
टारगेट लैंग्वेज को, ठीक है। लेकिन व्याकरण अनुवाद विधि में क्या होता था कि जो टारगेट लैंग्वेज है उसमें डायरेक्टली बच्चे को कम्युनिकेट करने नहीं दिया जाता है। इसमें जो बच्चे की मदर टंग है उसमें जो टारगेट लैंग्वेज के कठिन वर्ड्स आते हैं उसका अनुवाद करके और व्याकरण को ध्यानपूर्वक पढ़ा करके बच्चे को टारगेट लैंग्वेज सिखाया जाता है। तो इसमें बच्चे को प्रॉब्लम क्या आती है जानते हैं? जैसे कि बच्चा तो अब टारगेट लैंग्वेज यूज कर नहीं रहा है, वो बोल नहीं रहा है, जो भी कठिन शब्द हैं वो टीचर के द्वारा बता दिए जा रहे हैं। तो बच्चे का इसमें पूरा फोकस जो होता है वो ग्रामर पर होता है, यानी वो लिखना तो जान जाएगा, लिखना तो जान जाएगा, लेकिन बोल नहीं पाएगा, कम्युनिकेट नहीं कर पाएगा, क्योंकि डायरेक्टली कम्युनिकेशन का मौका ही नहीं मिल पा रहा है इसमें बच्चे को। तो हमसे क्या पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सा व्याकरण अनुवाद विधि नहीं करता है। चलिए पहले विकल्प से शुरुआत करते हैं। कहा जा रहा है कि मातृभाषा उत्साह वर्धनम, यानी कि कहा जा रहा है encourage learning through mother tongue. तो ये तो बात बिल्कुल सही है, मदर टंग का ही तो प्रयोग करके उसको कठिन वर्ड्स को बताया जा रहा था, तो ये तो पॉजिटिव हो गया ना। तो हमारा उत्तर नहीं होगा, लेकिन क्यों नहीं होगा? क्योंकि हमसे निगेटिव वाला पूछा गया था कि कौन सा नहीं करता है। ये तो करता है ग्रामर कम ट्रांसलेशन मेथड, बच्चों की मदर टंग को इन, यूज करने के लिए इंकरेज करता है, तो ये तो हमारा उत्तर होगा नहीं। दूसरा देखिए, व्याकरणाय महत्व प्रदानम, यानी कि कहा जा रहा है कि ग्रामर को ज़्यादा इसमें इंपॉर्टेंस देता है, तो मैंने आपको पहले ही बताया कि इसमें ग्रामर को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाता है, यानी ये बात तो पॉजिटिव है, हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि हमसे निगेटिव वाला पूछा गया था। चौथा देखिए, छात्राणाम धारा प्रवाहेन भाषा प्रयोग समर्थकरम, यानी कि कहा जा रहा है कि बच्चे इसमें धारा प्रवाह, लैंग्वेज में धारा प्रवाह होते हैं, तो ये कहीं ना कहीं लिखने के संदर्भ में बोला जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर व्याकरण पर जब ज़्यादा फोकस किया जाएगा तो बच्चे इस लैंग्वेज को लिख तो लेंगे लेकिन बोल नहीं पाते हैं, तो ये तो बिल्कुल पॉजिटिव है, हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि हमसे निगेटिव वाला बोला गया था। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर तीन देखिए, छात्राणाम संवाद कौशल वर्धनम, यानी कि संवाद यानी कि कम्युनिकेशन स्किल की बात की जा रही है, यानी कि कहा जा रहा है कि छात्रों के कम्युनिकेशन स्किल को ये इनहेंस करता है। तो ये जो व्याकरण अनुवाद विधि है ये छात्रों के व्याकरण, माफ कीजिएगा, संवाद कौशल को यानी कम्युनिकेशन स्किल को इनहेंस नहीं करता है, ये निगेटिव सेंस में है। और चूंकि हमसे निगेटिव वाला ही पूछा गया था, ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। क्यों नहीं इनहेंस करता है? क्योंकि किसी भी भाषा में हम लोग कम्युनिकेशन स्किल कैसे हासिल कर सकते हैं जब उस भाषा का बोलने में प्रयोग करें। ग्रामर कम ट्रांसलेशन मेथड बच्चे को बोलने का मौका ही नहीं देता है, क्योंकि जो कठिन वर्ड्स थे उसको तो हिंदी में ट्रांसलेट करके बता दिया गया, और व्याकरण पढ़ाने पर ज्यादा फोकस होता है, ना कि बच्चे को बोलने में, बच्चे को मौका ही नहीं दिया जाता इसमें एक तरीके से टारगेट लैंग्वेज को बोलने के संदर्भ में। इसलिए बच्चे का कम्युनिकेशन स्किल इसमें डेवलप नहीं होगा, यानी ग्रामर कम ट्रांसलेशन मेथड क्या नहीं करती है तो छात्रों के संवाद कौशल को इन्हांस नहीं करती है। विकल्प नंबर तीन यहां पर अप्रोप्रिएट होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, अधोलिखितेषु किम प्राक पठन गतिविधि सहायम भवति, यानी कि कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा बच्चे को पठन गतिविधि करने से पहले उसको सपोर्ट करेगा। पठन गतिविधि से पहले, प्राक मतलब होता है पहले, और पठन गतिविधि यानी रीडिंग एक्टिविटी से पहले। तो देखिए, किसी भी पाठ को पढ़ाने से पहले बच्चों को थोड़ा सा कंफर्टेबल फील कराया जाता है। क्यों कंफर्टेबल फील कराया जाता है? क्योंकि हो सकता है कि बच्चा किसी ऐसे इन्वायरमेंट से आया हो, हो सकता है उसके परिवार में कुछ इस प्रकार की सिचुएशन चल रहे हो जो, जो कि उसमें निगेटिव इमोशंस जनरेट कर रहे हो। तो अगर हम लोग बच्चे को पहले से पढ़ने से पहले अगर उसको कंफर्टेबल फील नहीं कराएंगे तो वो निगेटिव इमोशंस जो है वो कहीं ना कहीं बच्चे के संज्ञानात्मक समझ पर हावी रहेगा और बच्चे का निगेटिव इमोशन उसके संज्ञानात्मक विकास को निगेटिव तौर पर इंपैक्ट करता रहता है। इस वजह से बच्चे को जब विद्यालय में पढ़ाना शुरू किया जाता है तो उससे पहले उसको कंफर्टेबल फील कराया जाता है, उसको सहज महसूस कराया जाता है वातावरण में। और इसके लिए कई गतिविधियां हो सकती है, कई प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं, कई प्रकार के बच्चे से कहा जा सकता है कि आ, कल आपने दिन भर में क्या किया, थोड़ा सा आप उसके बारे में ओवरव्यू दीजिए। तो थोड़ा बहुत बच्चा जो है अपने घर के माहौल से था वो निकल करके अब विद्यालय के माहौल में सहज होने लगता है। तो थोड़ा सा जो निगेटिव इंपैक्ट हो रहा था उसके परिवार की वजह से या फिर कहीं पे भी जो भी निगेटिव इमोशंस उसके अंदर होंगी वो धीरे धीरे पॉजिटिव इमोशंस में कन्वर्ट होती हैं और जो भी बच्चे का संवेग होता है पॉजिटिव तौर पर वो बच्चे के एक तरीके से संज्ञान को पॉजिटिव तौर पर इंपैक्ट डालेगा। ठीक है, चलिए, तो इसके लिए हमसे ये पूछा जा रहा है कि कौन सी गतिविधि ऐसी है जो कि पहले बच्चे के प्री रीडिंग एक्टिविटी में सहायता करेगी। तो चौथे विकल्प से शुरुआत करते हैं। कहा जा रहा है कि व्याकरणिक संरचनाम शिक्षणम, कहा जा रहा है कि बच्चों को ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर पढ़ाए जाने के संदर्भ में। तो देखिए ये विकल्प निगेटिव है। क्यों निगेटिव है? क्योंकि निगेटिव इसलिए है क्योंकि हमें यह बताना है कि प्री रीडिंग एक्टिविटी हमें बताना है। प्री रीडिंग एक्टिविटी मतलब कि जो अभी बच्चे को पढ़ाना शुरू नहीं किया गया उससे पहले की एक्टिविटी हमको बताना है। तो बच्चे को अभी पढ़ाया नहीं, पढ़ाना शुरू नहीं किया गया है तो उसको व्याकरण कहां से पढ़ा दिया जाएगा? क्योंकि प्राइमरी में तो ये माना जाता है ना कि बच्चे को व्याकरण अलग से नहीं बताना है, बच्चे को व्याकरण उसके संदर्भ से बताना है। जो कुछ भी बच्चा कहानी पढ़ रहा है, कविता पढ़ रहा है, उसी के माध्यम से उसको बताना, अलग से व्याकरण नहीं बताना है। तो ये अलग से व्याकरण बताने की बात कर रहा था, हमारा उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए, छात्रान पाठ सारांशस्य निर्देशनम, यानी कि कहा जा रहा है कि बच्चों से पाठ का, पाठ को समराइज करने के सेंस में, देखिए सारांश बोला गया ना, यानी पाठ को समराइज करने के सेंस में, तो ये भी निगेटिव है। जो पाठ अभी बच्चा पढ़ना शुरू ही नहीं किया है उसका थीम कैसे बता सकता है, उसका सारांश कैसे बता सकता है, इस वजह से ये निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। पहला देखिए, भावानुवाद कृत कस्य उपयोगः, यानी कि कहा जा रहा है कि एक तरीके से जो कहानी का भाव है उसका एक तरीके से उपयोग करने के सेंस में, पैराफ्रेज यूज करने के सेंस में कहा जा रहा है। तो ये भी निगेटिव है क्योंकि अभी बच्चे को जो कॉन्सेप्ट पढ़ाया जाना है उसका भाव नहीं पता है, तो ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, पूर्वानुमानम कृतकस्य उपयोगः, यानी कि प्रेडिक्ट, प्रेडिक्शन टास्क इसे कहा जाता है, यानी बच्चे को पहले से पूर्वानुमान लगाने के लिए प्रेरित किया जाता है। जैसे कि कक्षा में आकर के हम बच्चों से कह सकते हैं कि बच्चों आज हम लोग इस टॉपिक के बारे में बताएंगे, आप लोग अनुमान लगा सकते हैं कि क्या इसमें क्या-क्या हो सकता है। तो बच्चे अपने क्रिटिकल थिंकिंग का प्रयोग करेंगे, मानसिक उद्वेलन का प्रयोग कर रहे होंगे कि किस प्रकार से क्या-क्या चीजें इसमें हो सकती हैं, एक अनुमान लगा रहे होंगे, तो चीजों के बारे में क्रिटिकली सोच रहे होंगे, यानी कि अभी तक बच्चे का जो पूर्व ज्ञान था उसको सबको एकत्रित कर रहे होंगे जानने के संदर्भ में इस, कि इसमें क्या-क्या हो सकता है। तो ये कहीं ना कहीं बच्चे कंफर्टेबल हो रहे हैं धीरे-धीरे वातावरण में, तो ये प्री रीडिंग टास्क में एक तरीके से हेल्प करता है। ऑप्शन नंबर टू यहां पर बिल्कुल एक्टिव अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था संचयनी आकलन विषय, संचयनी आकलन को अंग्रेजी में पोर्टफोलियो असेसमेंट बोलते हैं, यानी कि कहा जा रहा है कि पोर्टफोलियो असेसमेंट के बारे में अधोलिखितेषु का उक्ति ना समचीना, ना समचीना का यानी कि कौन सा अप्रोप्रिएट नहीं है, यानी कि पोर्टफोलियो असेसमेंट के बारे में कौन सा विकल्प सही नहीं है, ये हमसे पूछा जा रहा है। पहले विकल्प से शुरुआत कर लेते हैं। कहा जा रहा है कि संचयनी आकलनम छात्रस्य ज्ञानार्जनस्य साक्ष्यम प्रददाति। कहा जा रहा है कि जो पोर्टफोलियो असेसमेंट होता है वो कहीं ना कहीं छात्रों के सीखने का, उसके अधिगम का प्रमाण होता है। तो ये बात तो बिल्कुल सही है। एक शैक्षणिक सत्र में बच्चे जो कुछ भी शैक्षणिक गतिविधियां करते हैं उन्हीं सब का आकलन, एक उन्हीं सब का एक तरीके से संयोजन होता है, उन्हीं सब का एक आलेख तैयार किया जाता है, एक फाइल तैयार किया जाता है जिसे पोर्टफोलियो के नाम से बोलते हैं। ठीक है, तो ये पोर्टफोलियो कहीं ना कहीं बच्चे किस प्रकार से सीख रहे हैं उसका एक प्रमाण होता है। तो ये तो बात पॉजिटिव हो गई, तो हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि हमसे पूछा गया था कि कौन सा अप्रोप्रिएट नहीं है, यानी निगेटिव सेंस में पूछा गया है। दूसरा दिया गया है स्वतंत्राधिकम प्रयच्छति, यानी कि कहा जा रहा है कि ये छात्रों को ज्यादा ऑटोनोमस बनाता है, यानी स्वतंत्र बनाता है, यानी किसी पे डिपेंडेंट रहना नहीं रहना है, ये सिखाता है। तो ये बात तो बिल्कुल सही है। पोर्टफोलियो के माध्यम से बच्चे खुद का भी मूल्यांकन कर सकते हैं, स्व मूल्यांकन कर सकते हैं कि हाँ उनके सीखने की गति कैसी है या फिर वो ठीक ढंग से सीख पा रहे हैं या नहीं, क्योंकि पोर्टफोलियो को देख करके कोई भी उसका मूल्यांकन कर सकता है बच्चे का। ठीक है, तो ये भी कहीं ना कहीं पॉजिटिव है, तो हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि हमसे निगेटिव सेंस में पूछा गया था। तीसरा देखिए, छात्राणाम विचार सामर्थ्यम पोषयति स्वमूल्यांकनाय साहाय्यम करोति च, यानी कि देखिए स्वमूल्यांकन के लिए बोला जा रहा है कि छात्र इसके माध्यम से, पोर्टफोलियो के माध्यम से खुद का अपना खुद का मूल्यांकन कर सकते हैं, यानी स्व मूल्यांकन कर सकते हैं। तो ये बात भी बिल्कुल पॉजिटिव है, हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर चार देखिए, संचयनी आकलनम, यानी कि जो पोर्टफोलियो है कहा जा रहा है छात्राणाम ज्ञानार्जनस्य एककालिकम, एककालिकम आकलनम, एककालिक को अंग्रेजी में वन टाइम असेसमेंट बोला जाता है, यानी कि कहा जा रहा है कि जो पोर्टफोलियो असेसमेंट है वो वन टाइम असेसमेंट होता है। तो ये विकल्प निगेटिव है क्योंकि पोर्टफोलियो एक बार में वो पूरा फाइल नहीं तैयार हुआ है, बच्चे ने साल भर शैक्षणिक सत्र में जो कुछ भी गतिविधियां की हैं उन सभी गतिविधियों का एक औसत परफॉर्मेंस उसमें मेंटेन किया जाता है, यानी कि वो एक एक्टिविटी नहीं है, वो कई एक्टिविटी हो सकती है। और ये क्या कह रहा है, वन टाइम एक तरीके से बोला गया था, वन टाइम असेसमेंट बोला गया था, तो इसलिए ये निगेटिव हो गया क्योंकि वन टाइम असेसमेंट नहीं होता है, जितनी बार गतिविधि बच्चा करेगा उन सबका एक तरीके से लेख तैयार किया जाता है उस संचयी आलेख आकलन विषय में, यानी कि पोर्टफोलियो असेसमेंट में। वन टाइम नहीं होता है, मेनी टाइम होता है, इस वजह से यह निगेटिव हो गया। और चूंकि हमसे निगेटिव वाला ही पूछा गया था, ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था लेखन शिक्षणे बालानाम स्वच्छंद आरेखनम एकम महत्वपूर्णम चरणम अस्ति यत् तदा बालाः प्रयासम कुर्वन्ति। यानी कि कहा जा रहा है कि लेखन सिखाने के दौरान बालकों के द्वारा खुद से जो तिरछी सीधी रेखाएँ खींची जाती हैं वह एक महत्वपूर्ण चरण होता है। और हमसे ये पूछा जा रहा है कि इसके माध्यम से बालक क्या करने का प्रयास करते हैं, ये हमसे पूछा जा रहा है। ठीक है, चलिए चौथे विकल्प से शुरुआत करेंगे। कहा जा रहा है कि वयस्कान अनुकर्तुम, यानी कि कहा जा रहा है कि इसके माध्यम से बच्चे एडल्ट होने की यानी कि वयस्क होने का प्रयास कर रहे हैं। तो ये विकल्प गलत हो गया, इस प्रकार का कोई भी चीजें नहीं होती हैं क्योंकि वो अपना एक अर्थ बना रहे होते हैं उस आड़ी तिरछी रेखाओं के माध्यम से। ठीक है, तीसरा देखिए, पठन पठने लेखने अंक गणिते च किंचित कालम यापयुतम, यानी कि ये कहा जा रहा है कि वो कुछ अपना समय व्यतीत करते हैं ताकि वो पढ़ना लिखना और बेसिक न्यूमरेसी सीख जाए। तो ये एक तरीके से न्यूमरेसी से संबंधित नहीं है, हमारा उत्तर नहीं होगा। ठीक है, न्यूमरेसी यानी कि अंक गणित से संबंधित कहा जा रहा था। पहला विकल्प देखिए, अक्षराणि शब्दान च निर्मातुम यदा प्रभृति तय लेखने अंकानि वा धार्यते, यानी कि ये कहा जा रहा है कि वे एक तरीके से इसलिए ये सभी चीजें बनाते हैं ताकि वो पहले ही दिन से पेन पेपर पेन पेंसिल और पेन पकड़ना सीख जाएं और लेटर यानी कि शब्द बनाना सीख जाएं, अक्षर बनाना सीख जाएं, इसलिए कहा जा रहा है। तो पहले ही दिन से कहाँ प्रैक्टिकली पॉसिबल है कि बच्चा शब्द या फिर अक्षर बनाना सीख जाएगा, तो ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बच्चा, ऑप्शन नंबर टू देखिए, तेभ्यः चिन्हेभ्यः तेषाम कृते अर्थम बोधयुतम, यानी कि ये कहा जा रहा है कि जो सीधी और तिरछी रेखाएं बच्चों के द्वारा बनाई जाती हैं, विभिन्न प्रकार के जो एक तरीके से लाइन खींची जाती है बच्चों के द्वारा, वो कहीं ना कहीं बच्चे अपना अर्थ बना रहे होते हैं उन चिन्हों के माध्यम से। जैसे कि बच्चों को कैसे बताया जाता है प्राइमरी में या फिर छोटे बच्चों को कि किस प्रकार से क लिखना है, तो उनको बताया जाता है गोल गोल अंडा, पुलिस का डंडा, बकरी का पोंछ और ये बाबा जी का मोच, और इन सबको मिलाकर के इस प्रकार से बच्चे को क लिखना बताया जाता है। तो ये सब क्या है, ये चिन्ह ही तो है, ये चिन्ह ही तो है। तो इन्हीं सभी चिन्हों का कहीं ना कहीं बच्चा अपना अर्थ ग्रहण कर रहा होता है और इन्हीं सभी चिन्हों को मिलाकर के बच्चे को वर्ण लिखना सिखाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, यदि बालाः स्वपरिवेशे द्वयोः भाषायोः श्रवणं कुर्वन्ति तर्हि एव भाषा द्वयं प्रति उद्भासनम, यानी कि हमसे ये कहा जा रहा है कि अगर कोई छात्र अपने परिवेश में दो भाषाओं को सुनता है, ठीक है, तो कहा यह जा रहा है कि उसका जो ये एक्सपोजर है दो भाषाओं के प्रति, वो उसके लिए क्या करेगा, ठीक है। यानी कि देखिए, एक बच्चा जो है वो अपने परिवेश में दो भाषाओं को सुन रहा है, ठीक है, तो क्या उसको कंफ्यूज करेगा दो भाषा या फिर उसकी मदद करेगा, क्या करेगा, ये हमसे पूछा जा रहा है। चौथा विकल्प दिया गया है परस्परम बाधकम भविष्यति, कहा जा रहा है कि एक दूसरे के प्रति बाधक होंगे दोनों भाषाएं, तो ये विकल्प निगेटिव है। क्यों निगेटिव है? अगर बाधक होती तो एनसीएफ 2005 बहुभाषिकता पर जोर नहीं देता। बहुभाषिकता क्या होता है? बच्चे अपनी मातृभाषा से शुरू करके अन्य विद्यालय की औपचारिक भाषाओं के संपर्क में आएंगे और धीरे-धीरे अन्य भाषाओं को सीखेंगे। ये होता है मातृभाषा आधारित बहुभाषिकता। यानी कि बहुभाषिकता पर जोर दिया जा रहा है। एक से ज्यादा लैंग्वेज का इन्वायरमेंट अगर है तो बच्चे के लिए वो पॉजिटिव तौर पर देखा जा रहा है। और ये विकल्प, चौथा विकल्प ये कह रहा था कि परस्पर बाधक होंगे, तो हमारा उत्तर गलत हो गया। तीसरा देखिए, कमपि भेदम ना जानिष्यति, यानी कि कहा जा रहा है कि कोई भी एक तरीके से भेद नहीं उत्पन्न करेगा, कोई भी डिफरेंस उत्पन्न नहीं करेगा, तो ये भी विकल्प निगेटिव है। अब या तो कुछ ना कुछ पॉजिटिव इंपैक्ट होगा या तो निगेटिव इंपैक्ट होगा। जब एक से ज्यादा लैंग्वेज है यानी बहुभाषिकता हो गई तो ये पॉजिटिव इंपैक्ट डालता है। और ये विकल्प कह रहा था कि कोई भी डिफरेंस क्रिएट नहीं करेगा, तो उत्तर गलत हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। पहला देखिए, बालेभ्यम प्रतिकूलम भविष्यति, यानी कि कहा जा रहा है कि बालक के लिए ये प्रतिकूल होगा, तो ये भी विकल्प निगेटिव है। क्यों? क्योंकि एनसीएफ 2005 बहुभाषिकता को एक संसाधन के तौर पर देखता है, ये बच्चों के लिए अनुकूल होता है। पहला गलत हो गया। देखिए बालेभ्यः अनुकूलम भविष्यति, यानी कि ये बच्चों के लिए अनुकूल होता है, यानी कि कहीं ना कहीं बच्चे इससे मदद प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि वो कई भाषाओं के संपर्क में आएंगे तो कई भाषाओं को धीरे-धीरे वो लोग सीखेंगे, कई भाषाओं के शब्दावलियों के बारे में जानेंगे, तो ये एक तरीके से बच्चों के लिए अनुकूल होता है। ऑप्शन नंबर टू यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था व्याकरणगत कार्याणि, यानी कि जो ग्रामर टास्क होता है वो कैसे कराना चाहिए। तो मैं बार-बार आपको बता चुका हूं कि जो बच्चों को व्याकरण पढ़ाया जाता है, जो ग्रामर पढ़ाया जाता है, वो उसके संदर्भ में बताया जाता है, अलग से ग्रामर नहीं बताया जाएगा, ग्रामर के नियम अलग से नहीं बताए जाएंगे, बल्कि जो कॉन्टेक्स्ट में बच्चे को कहानी सुनाया जा रहा है उसी कॉन्टेक्स्ट में ग्रामर के विभिन्न रूल को भी उसी से कोरिलेट करके बताया जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर एक में देखिए संदर्भानुसाराणि भवेयुः, यानी कि बच्चे को उसके संदर्भ में ही व्याकरण बताया जाता है, व्याकरण की गतिविधि कराई जाती है। ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था नॉम चॉम्स्की महोदयेन निम्नलिखितेषु किम उपदिष्टम, यानी कि नॉम चॉम्स्की के द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट दिया गया है। तो नॉम चॉम्स्की ये मानते थे कि बच्चे जन्मजात एक युक्ति के साथ, एक लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस के साथ जन्म लेते हैं जो कि उनको भाषा अर्जित करने में मदद करता है और अन्य लैंग्वेज को भी सीखने में उनकी मदद करता है। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर तीन में इसी की बात की गई है, भाषायाः अधिग्रहणम कर्तुम मानवस्य नैसर्गिकम सामर्थ्यम अस्ति, यानी कि नैसर्गिक यानी कि जन्मजात, यानी कि बच्चों में भाषा को अधिग्रहण करने की जन्मजात प्रवृत्ति होती है, सामर्थ्य होती है, एबिलिटी होती है, ये कहा था नॉम चॉम्स्की ने। विकल्प नंबर तीन यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था सिक्तापूर्ण स्थलायाम अंगुली चालनेन शिक्षकः छात्रान् वर्णमालायाः अक्षराणि लेखितुं निर्देशति एवं विधि गतिविधेः उद्देश्यम अस्ति, यानी कि कहा यह जा रहा है कि प्राइमरी स्तर के बच्चों को एक टीचर ने, देखिए एक टीचर ने उंगली के माध्यम से उंगली चलाते हुए रेत में रेत में उंगली चलाते हुए कुछ वर्णमाला लिखने की एक्टिविटी दी है, कुछ वर्णों को लिखने की एक्टिविटी दी है, निर्देशित किया है। तो ये गतिविधि क्या कही जाएगी? तो देखिए क्यों बच्चों को बोला गया है, क्योंकि प्राइमरी स्तर पर जब बच्चे होते हैं तो वो वर्णों को ठीक ढंग से लिख नहीं पाते हैं। क्यों नहीं लिख पाते हैं? क्योंकि देखिए हमारे अंदर दो प्रकार की एक्टिविटी होती है, एक एक होता है सूक्ष्म चालन और दूसरा होता है स्थूल चालन। यानी कि बच्चे जो होते हैं उनका जो बॉडी पर कंट्रोल होता है वो केंद्र से बाहर की तरफ होता है, जिसे आप लोग क्या बोलते हैं, समीप दूराभिमुखी सिद्धांत। इसमें क्या होता है कि मान लीजिए ये बालक है, ये बालक है, तो बालक का जो केंद्र बिंदु है इससे बाहर की तरफ जाते हुए वो धीरे धीरे अपने बॉडी पर कंट्रोल पाता है। जैसे कि देखिए ये बाहर जाएगा तो पहले बाह आएगा, उसके बाद उसका कलाई आएगा, उसके बाद हथेली आएगा, उसके बाद से उंगलियां आएंगी। यानी कि पहले अपने बाह पर कंट्रोल पाएगा, उसके बाद हथेली पर, उसके बाद अपनी उंगलियों पर कंट्रोल पाता है। यानी उंगलियों पर सबसे अंत में कंट्रोल पाता है। इसीलिए आप देखेंगे कि हाथों का प्रयोग करते हुए बच्चे विभिन्न प्रकार की एक्टिविटी तो कर लेते हैं, लेकिन लिखना सीखने से पहले उनको बहुत दिक्कत होती है, बहुत समस्या होती है। तो यहाँ पर रेत में उंगलियों को फिरो करके जो वर्ण लिखाने की कोशिश की जा रही है वो कहीं ना कहीं बच्चों का सूक्ष्म चालन कौशल को बढ़ाने के लिए किया जा रहा है। सूक्ष्म चालन कौशल क्या होता है? जो कि बच्चे का सबसे अंत में उंगली आ रहा है, यानी कि ऐसी एक्टिविटी जिसमें बच्चे की बॉडी कम से कम मूवमेंट होती है उसे हम लोग सूक्ष्म चालन कौशल कहते हैं। जैसे कि देखिए फुटबॉल खेलना, तो ये स्थूल चालन कौशल का उदाहरण है, यानी इसमें बच्चे का मूवमेंट, बॉडी का मूवमेंट ज्यादा हो रहा है। लेकिन अगर मैं आपसे बोलूं कि सुई में धागा डालना, तो इसमें बॉडी का मूवमेंट दौड़ने या फिर गेम खेलने की अपेक्षा काफी कम है। तो जहां एक तरफ फुटबॉल खेलना है वो स्थूल चालन कौशल का उदाहरण हो जाएगा, और वहीं सुई में धागा डालना ये सूक्ष्म चालन कौशल का उदाहरण हो जाएगा। इसी प्रकार से अगर मैं ये बोलूं कि बच्चे को रेत में उंगली फिरा करके वर्ड निकला है, तो ये भी सूक्ष्म चालन कौशल का उदाहरण है, क्योंकि पूरे बॉडी का मूवमेंट इसमें भी नहीं हो रहा है, इसीलिए इसे सूक्ष्म चालन कौशल कहते हैं। और इसमें बच्चे को कहीं ना कहीं पारंगत बनाने की कोशिश की जा रही है, बच्चे के उंगलियों पर कंट्रोल पाने के लिए उनको इस प्रकार की गतिविधि दी गई है। इसी की बात किया जा रहा है विकल्प नंबर तीन में। देखिए, छात्राणाम सूक्ष्म चालन कौशलम दृढ़ युतम, यानी कि छात्रों के सूक्ष्म चालन कौशल को दृढ़ करने के लिए यह गतिविधि कराई गई है। विकल्प नंबर तीन यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। दोस्तों sanskrit pedagogy के महत्वपूर्ण प्रश्नों की ये श्रृंखला आपको कैसी लगी कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाने के संदर्भ में। अगर आप सीटेट अपर प्राइमरी और प्राइमरी सभी शिफ्टों के previous year complete paper solution को डिटेल में देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के समाप्त होने के बाद से इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।